हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज से हम आप सभी के लिए DSSSB PGT की क्लासेस लेके आए हैं। यानी कि जितने बच्चे DSSSB की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि जितने बच्चे DSSSB की तैयारी कर रहे हैं, और DSSSB में आपको मैंने बताया था कि हम, यानी कि आपने कल वाली वीडियो देख ली होगी, सिलेबस वाली, सॉरी सिलेबस वाली बोल रहा हूँ, नोटिफिकेशन वाली। तो आपको क्या, किस किस की तैयारी कराई जाएगी? DSSSB PGT political science, history, maths and bio, यानी कि हिस्ट्री एंड पॉलिटिकल की तैयारी मैं कराऊंगा, मैथ्स और बायो की रितु मैडम कराएगी। ऐसी TGT में साइंस की तैयारी रितु मैडम कराएगी, साइंस एंड मैथ की, एसएसटी की मैं कराऊंगा। तो सबसे पहले अगर आपको, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, TGT आज, यानी कि PGT और TGT की, पहले TGT की जगह PGT की तैयारी करेंगे, क्योंकि PGT के फॉर्म और TGT के फॉर्म अभी तक पूरी तरह आए नहीं है। जब से भरने शुरू होंगे उस टाइम से हम तैयारी करने शुरू कर देंगे। तो चलिए आज देखते हैं PGT Political Science, यानी कि आज आपकी पहली क्लास में, पहली क्लास में हमें सबसे पहले ये जानना होता है कि भाई जिसकी हम तैयारी कर रहे हैं, यानी कि जिस भी सब्जेक्ट की हम तैयारी कर रहे हैं, क्या हमें उसका सिलेबस पता होना चाहिए, क्या हमें क्या पढ़ना है वो पता होना चाहिए ज़रूर। क्योंकि अगर आपको सीधे शब्दों में कहूँ, अगर आपको यह नहीं पता होगा कि आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना, तो आप क्या कर पाओगे, एक तरह से चीज़ों को हैंडल नहीं कर पाओगे। तो इसलिए आपको पता होना चाहिए PGT Political Science में क्या सिलेबस दिया गया है, यानी कि सिलेबस क्या है, क्या क्या हमें चीज़ें कवर करनी है। तो सबसे पहले हमें यानी अच्छी तैयारी के लिए एक सिलेबस का पता होना चाहिए। तो चलिए सबसे पहली क्लास में आज हम देखेंगे कि सिलेबस क्या है और क्या क्या हमें चीज़ों को पढ़ना है। सबसे पहले आपको पता होगा कि DSSSB में आपके दो पार्टों में पेपर होता है, यानी कि DSSSB में आपका क्या होता है, दो पार्ट में पेपर होता है, यानी कि पार्ट वन, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, जनरल पेपर, ठीक है, यानी कि जनरल पेपर कहते हैं। दूसरा पेपर होता है आपका, यानी कि पार्ट टू होता है आपका, पार्ट टू होता है सब्जेक्टिव, यानी कि सब्जेक्ट का पेपर होता है, ठीक है, ये सबको पता है, ठीक है। यानी कि आप पॉलिटिकल से हो पॉलिटिकल का होगा, हिस्ट्री से हो हिस्ट्री का होगा, इंग्लिश से हो इंग्लिश का होगा, हिंदी से हो हिंदी का होगा। तो ये कहीं ना कहीं आपको पता होना चाहिए। ये कहानी समझ में आ गई। और इसमें अलग अलग, यानी कि जैसे क्या है, आ, आप जनरल से फोर्टी परसेंट, ओ बी सी से थर्टी फाइव परसेंट, और इनमें क्या होगा अलग अलग आपको पास भी होना पड़ता है, ये भी कहीं ना कहीं आपको पता है, ठीक है। अब यहाँ तक की कहानी आपको समझ में आ गई होगी कि क्या है कि ये दो पार्ट में, यानी कि पूरा पूरा एक पेपर तो एक ही होगा कि पर दो पार्ट में पेपर होता है, part one and part two.
दूसरी कंडीशन यानी कि दोनों को अलग अलग क्वालिफाई करना पड़ता है, ठीक है। बहुत से बच्चों का सब्जेक्ट अच्छा होता है, सब्जेक्ट में क्वालिफाई कर देते हैं, पर जनरल पेपर क्वालिफाई नहीं होता। बहुत से का सब्जेक्ट के यानी कि ये क्वालिफाई हो जाता है, ये क्वालिफाई नहीं होता। तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना कि आपको दोनों चीज़ों को क्वालिफाई करना पड़ेगा। अब आते हैं हम अपने सिलेबस में कि हमें पॉलिटिकल के सिलेबस में जानना क्या है, यानी कि DSSSB PGT pol science, ठीक है। अब हमें पोल साइंस में क्या जानना है, क्या हमें इस चीज़ को देखना है, किस चीज़ के हमें <coughs> सॉरी, तो सबसे पहले आपको चीज़ पता होगा जिसने भी एमए करी होगी, एम, तो उसमें क्या चीज़ आती है, पॉलिटिकल पॉलिटिकल थॉट, ठीक है। अब पॉलिटिकल थॉट आपका पूछा ही जाएगा, क्योंकि पॉलिटिकल थॉट में क्या है, यानी कि पॉलिटिकल थॉट में आपके सारे के सारे उसके जितने कॉन्सेप्ट हैं, लिबरलाइजेशन, यानी कि न्याय, सिटीजनशिप, इक्वालिटी, डेवलपमेंट, ये सारे के सारे आते हैं टॉपिक इसमें। इसमें मीनिंग आता है इसका, यानी कि मॉडर्न पर्सपेक्टिव क्या है इसकी चीज़ें के बारे में, ये सारी की सारी इसमें चीज़ें आएंगी। यानी कि आपको मैं बता रहा हूँ क्या क्या चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। यानी कि एक तरह से इसमें सारे के सारे, जैसे आपने देखा होगा इसमें आपसे राइट्स पूछे जाते हैं, लिबरलाइजेशन पूछा जाता है, इक्वलिटी पूछा जाता है, जस्टिस पूछा जाता है, सिटीजनशिप पूछा जाता है, सेकुलरिज्म पूछा जाता है, डेवलपमेंट पूछा जाता है, ये सारे के सारे इसके अंदर आ जाएंगे। मीनिंग हो गया, और ट्रेडिशनल हो गया, मॉडर्न प्रोस्पेक्टिव हो गया, ये सारे के सारे आपके पॉलिटिकल थॉट में आ जाएंगे। दूसरा क्या आ जाता है कॉन्सेप्ट, दूसरा आपका आ जाता है, दूसरा आपका आ जाता है फेडरलिज्म, ठीक है। ये क्या है, फेडरलिज्म। तो ये क्या हो गया, दूसरे नंबर पे आपका हो जाएगा ये। तीसरे नंबर इसमें क्या हो जाएगा, सारे के सारे सेंटर, यानी कि इसमें क्या आपका कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली हो गया, प्रीएम्बल हो गया, उसके कैरेक्टरिस्टिक हो गया, कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, फंडामेंटल राइट्स हो गया, डीपीएसपी हो गया। डीपीएसपी में डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ यानी कि स्टेट आपको पता होगा, आपके मौलिक अधिकार, कर्तव्य, सारी चीज़ें पूछी जाती है इसमें, सारे के सारे वही पूछे जाते हैं। ज़्यादातर क्वेश्चन आता है इसमें कि सबसे फेमस क्वेश्चन है इसका आर्टिकल, मैं आपको बताता हूँ, यानी कि sorry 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 okay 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 federalism लिख दिया मैंने, चलो फेडरलिज्म है स्टेट, यानी कि सेंट्रल स्टेट रिलेशन, इसमें सेंट्रल स्टेट रिलेशन पर नंबर आपका दो है, इंडियन ये आपका आ जाएगा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आपसे सारे कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पूछा जाता है, मैंने ऊपर नीचे कर दिया, यानी कि ये पहले कॉन्स्टिट्यूशन आएगा फिर फेडरलिज्म। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, इसमें क्या आएगा, कॉन्स्टिट्यूशन की असेंबली आ जाएगी, प्रिम्बलर आ जाएगा, करेक्टिस्ट आ जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशन का आ जाएगा, फंडामेंटल राइट्स आ जाएंगे, डीपीएसपी आ जाएगा, या सबसे कुछ ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है आर्टिकल सत्रह के ऊपर क्वेश्चन आता है, ठीक है। फिर आता है आपका fifty one A, fifty one A, twenty one A, twenty, और आपको कौन सा पूछा जाता है थर्टी टू, थर्टी टू में कौन कौन सी क्या नाम, यानी कि आपकी जितने भी रिट है वो पूछी जाती है। तो इस तरह से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा इसमें पाँच छः क्वेश्चन जो है पैट क्वेश्चन है, बिल्कुल एक तरह से वो आने ही आने वो पूछे जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं, यानी कि आपको जब करवाएंगे तब आपको पता चल जाएगा। फिर आपका आता है, इसके बाद आ जाता है चौथा नंबर पे आ जाता है union government, state government, local government. तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, यानी कि लोकल गवर्नमेंट कौन सी है, स्टेट गवर्नमेंट कौन सी है, और आपकी यानी कि केंद्रीय, राज्य और क्षेत्रीय स्थानीय मान के चलिए, ये इसके बारे में पूछा जाएगा। इसमें सारे के सारे प्रेसिडेंट आ जाएगा, पीएम आ जाएगा, काउंसिल ऑफ यानी कौन मिनिस्ट्री आ जाएगा, पार्लियामेंट आ जाएगा, सुप्रीम कोर्ट आ जाएगा, इसमें क्या नाम चीफ मिनिस्टर आ जाएंगे, काउंसिल में आ जाएगा, आपका हाई कोर्ट आ जाएगा, पंचायती राज आएगा, इसमें अर्बनाइजेशन क्या है आ जाएगा, लोकल गवर्नमेंट आ जाएगी। इसमें सारा का सारा हमें ये पढ़ना है। फिर आ जाता है, चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट आता है आपका Indian and international international politics, ठीक है। इसमें क्या आ जाएगा, इसमें cold war, end of cold war, American के बारे में आ जाएगा, हमें क्या नेशन बिल्ट आ जाएगा, पार्टी सिस्टम आ जाएगा, रिसेंट डेवलपमेंट आ जाएगा, इंडियन पॉलिटिक्स आ जाएगा, चैलेंजेस ऑफ इंडियन पॉलिटिक्स, ये सारे के सारे आपको पढ़ने हैं, यानी कि कंपैरिजन के तुलनात्मक तौर पर कि इंडिया और इंटरनेशनल के तौर पर क्या है, इसमें जो कोल्ड वार हुए उसके बारे में क्या हुआ, अमेरिका से क्या हुआ, इसके कंपेरेटिव वर्ल्ड में क्या हुआ, ये सारे के सारे आपको देखने के लिए मिलेंगी। फिर आपको क्या करना है, इसके बाद आता है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर फुल फॉर्म में भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, और क्या नाम है कब इस सबसे ज़्यादा पूछा जाता है इसमें कि ये संस्था कब स्थापित हुआ, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन।
ऑर्गेनाइजेशन, इसमें क्या आ जाता है, यूएन आएगा, ईयू आएगा, आसियान आएगा, सार्क आएगा, ये सारे के सारे जितने भी ऑर्गेनाइजेशन है वो आपसे इसमें आपके पूछे जाते हैं। ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन आना ही आना है, ज़्यादातर आपसे ज़्यादातर फुल फॉर्म पूछ ली जाती है, या फिर आपसे पूछ लिया जाता है कि ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पर है। ज़्यादातर पूछा जाता है, जैसे कि पूछा जाता है कि इसका ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहाँ पर है, ये कब आया, कौन से संस्था यानी कौन से वर्ष में इसकी स्थापना हुई, तो ये आपको पता होना चाहिए। फिर आ जाता है आपका foreign politics, polity of India या फॉरेन पॉलिसी ऑफ इंडिया, दोनों आपको पता होना चाहिए। फॉरेन पॉलिटी और फॉरेन पॉलिसी दोनों पता होना चाहिए, क्योंकि ये क्वेश्चन इस तरह का ही आपसे पूछा जाता है। इसमें क्या आ जाएगा, ऑब्जेक्टिविटी आ जाएगी, रोल ऑफ इंडिया आ जाएगा, इन यूएन में क्या है, यूनाइटेड स्टेट आ जाएगा, नॉन एक तरह से एक तरह से मूवमेंट आ जाएंगे सारे के सारे, challenging before the foreign policy, ये सारे के सारे आपको इसके बारे में पढ़ना है। फिर आता है आपका पॉलिटिकल थॉट, जिससे बच्चे कहीं ना कहीं भागते हैं। पॉलिटिकल के स्टूडेंट जितने भी हैं वो मेरी बात से सहमत होंगे, क्योंकि ये जो कोच देखो, ये आपको अगर सेमेस्टर में हो तो फर्स्ट सेमेस्टर मिलेगा, ईयर से आपने किया है तो फर्स्ट ईयर में मिलेगा। और यही क्या करते हैं, सबसे ज़्यादा बच्चे क्या इसमें फेल होते हैं, सबसे ज़्यादा नंबर कम आते हैं बच्चों के इसमें आते हैं, क्योंकि प्लेटो, अरस्तु, कौटिल्य, हॉब्स, लॉक, रूसो, ये बेंथम, मार्क्स, गांधी, अरविंदो, ये नेहरू, ये सारे के सारे कहीं ना कहीं इसमें आते हैं। और इनके जो कॉन्सेप्ट है, कौन क्या कह रहा है, कौन क्या कह रहा है, जैसे आपको कोड दे दिया जाएगा, निम्न में से एक, ये कथन किसने दिया है, इस तरह के क्वेश्चन आएंगे इसमें। और यही क्वेश्चन क्या है बच्चों के क्या होते हैं, गलत होते हैं और गलत होते हैं। हाँ, एक चीज़ और, नेगेटिव मार्किंग, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। <clears throat> Last यानी कि आपका इसके बाद बचता है डायमेंशंस ऑफ इंडियन डेमोक्रेसी, ठीक है। इसमें पॉलिटिकल सिस्टम आ जाएगा, पॉलिटिकल डेवलपमेंट आ जाएगा, पॉलिटिकल कल्चर आ जाएगा। तो यानी कि आपको मैंने सारी चीज़ें लिखवा दी है, एक बार मैं और चेक कर लूँ।
ठीक है। तो ये क्या है, आपका पूरा का पूरा सिलेबस है जो कहीं ना कहीं आपको पूछा जाएगा और आपसे क्या कराया जाएगा, उससे क्वेश्चन आपको देखने के मिलेंगे, ठीक है। अब आपको मैं कंडीशन, ये वाली कंडीशन भी बताता हूँ। पेपर आएगा आपका, यानी कि 300 मार्क्स का पेपर आएगा, सॉरी 300 मार्क्स बोल रहा हूँ, 300 क्वेश्चन, ठीक है। मैक्सिमम स्कोर क्या है, स्कोर है आपका 300 मार्क, यानी कि मार्क्स होते हैं, मार्क्स मैक्सिमम है इसमें। नेगेटिव जो है आपका N E G A T I V E, negative marking point two five, यानी कि 4 पे कट जाएगा, ठीक है। टाइम कितना रहेगा, 3 घंटे रहेगा, ठीक है। अब आपको तैयारी, यानी कि हमें तैयारी किस तरह से करनी है, यानी कि आपको सिलेबस पता चल गया। अब आपको यानी कि तैयारी में आपको मैं सारी चीज़ क्या है कल बताऊंगा कि तैयारी में हमें किस किस तरह से लेके चलना है, क्या क्या चीज़ें हम करेंगे कवर। तो यानी कि आपको क्या है एक मोटा मोटा सिलेबस का अंदाज़ा लग गया है। तैयारी में जितने भी पीजीटी स्टूडेंट हैं, अगर आपको एग्ज़ाम निकालना है तो ये मान के चलिए चीज़ों को हल्के मत लीजिए। अगर मैं आपको कल आपको सारी की सारी बुक बता दूंगा, क्या पढ़ना है और किस तरह से हम तैयारी करेंगे, किस तरह से हम प्रैक्टिस करेंगे, किस तरह से हम बुक्स पढ़ेंगे, किस तरह से हम सिलेबस को कवर करेंगे। 3 चीज़ कवर करवानी है, यानी कि एक तो क्या है आपको प्रैक्टिस करवानी है, एक आपको बुक का सारी चीज़ें पढ़वानी है, और एक आपका जो नोट्स हैं या सिलेबस है उसके अनुसार चलना है। तो ये कहीं ना कहीं अगर आपने कंप्लीट कर लिया तो आपका क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा बेड़ा पार हो जाएगा, ठीक है बच्चों। और कल यानी कि जो आपके सारी की सारे कॉन्सेप्ट है, कौन सी बुक आपको लेनी है, कहाँ से पढ़ना है, कितना पढ़ना है, क्यों पढ़ना है, क्या आपका उसका बेनिफिट है, क्यों उसका बेनिफिट है, तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। यानी कि आपको अभी आज आपको सिलेबस पता चल गया, किस तरह का पेपर आएगा वो पता चल जाएगा कि यानी कि कितने तीस, तीन सौ क्वेश्चन आएंगे, 300 मार्क्स के होंगे, नेगेटिव मार्किंग होगी और 3 घंटे का होगा, यानी तीन तीन तीन, यानी कि 3 घंटे 300 क्वेश्चन 300 मार्क्स, यानी कि तीन तीन मतलब नौ नौ को यानी थ्री थ्री थ्री, आप ये मान के चलिए नौ नौ को अपने जीवन में उतार लीजिए, 9 को जीवन में उतारे होंगे तो आपको सारी चीज़ें पता चल जाएगी। यानी कि ये आपको पढ़ना है, दो पेपर होंगे, ठीक है, ये भी आपको पता चल गया। और कहीं ना कहीं अब जो कहीं ना कहीं आपको ये पता हो, ये सोच रहे होगे पढ़ना क्या है, तो आपको कल आपकी डिटेल्ड वीडियो में बता दूंगा कौन सी किताब आपको उठा के रखनी है, कौन सी किताब आपको, जैसे कहते हैं ना बहुत सारे बच्चे क्या है, सबसे दिक्कत क्या है हमारे आ, भाई आजकल ये है कि जो पहले जो कहते हैं ना, जैसे कि आपके पेरेंट्स भी होंगे, हमारे भी हैं, कि हमारे टाइम पे तो नौकरी ऐसी लग जाती थी। भैया उस टाइम पे ये था नंबर ऑफ, यानी कि मान लीजिए हज़ार वैकेंसी है, तो हज़ार वैकेंसी पर 900 ही वैकें जो आदमी थे उनके पास क्वालिफिकेशन पूरी थी। और आज के टाइम पर क्या है, हज़ार वैकेंसी है, दस लाख, ये मान के चलिए दस लाख व्यक्तियों के पास वो क्वालिफिकेशन है। तो इसलिए ये सब चीज़ों का पता होना चाहिए। और सब चीज़ों में पता होना चाहिए कि क्या चाहिए कि क्या क्या पढ़ना है और क्या क्या छोड़ना है। छोड़ने का नियम, जिस दिन आपने क्या है अपनी तैयारी में छोड़ने का नियम को समझ लिया, उस दिन आप चाहे आईएएस का एग्ज़ाम हो, चाहे क्लर्क का एग्ज़ाम हो, चाहे टीजीटी हो, चाहे पीजीटी हो, कोई भी एग्ज़ाम मान लो, एक नियम याद कर लेना छोड़ने का। यानी कि छोड़ने का नियम क्या होता है कि जैसे कहते हैं ना, ये 300 पन्नों की किताब है, मान लीजिए मैं आपको बताता हूँ 300 पन्नों की किताब है। अब 300 पन्नों की किताबों पे तीन तीन सौ के तीन सौ पन्नों के तो इम्पोर्टेंस नहीं होगा। अब ये मान लो 20 चैप्टर है, ठीक है, 20 चैप्टर में एक चैप्टर में एक 20 तरह के सवाल है, ठीक है, तो भैया आप उसे यानी कि 20 करो, यानी कि क्वेश्चन है उसमें 100, टाइप 20 है तो 20 के 20 कर लो बस, और सारों को छोड़ते चल जाओ। तो ये क्या है, टाइम भी बचा। आप यानी कि एक चीज़ को, जैसे मान के चलिए आपने मुक्का बनाया और आपने दीवार में मारते चले गए, पहले दिन दर्द हुआ, दूसरे दिन दर्द हुआ, तीसरे दिन दर्द हुआ, धीरे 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 आप क्या करोगे, उस मुक्के को मारते चले जाओगे तो आपको आदत हो जाएगी, आप उसकी कैपेबिलिटी बढ़ा सको। और एक दिन क्या आएगा, उस आपको दर्द ही नहीं होगा। तो वैसे ही क्या है, आप इसकी प्रैक्टिस करते चल जाओ, करते चल जाओ, और उस बीस टाइप की जब प्रैक्टिस करोगे तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो ये आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। और कल आपको मैं बिल्कुल डिटेल में जो किताब रखनी है वो बता दूंगा, जहाँ से पढ़ेंगे हम वो बता दूंगा, कहाँ से हमें क्या क्या चीज़ें उठानी है और किस किस तरह से हमें प्रैक्टिस करनी है। ये नहीं कि आपने बस एक बार यूट्यूब चैनल खोला, एक घंटे की क्लास उठाई और समझ लिया। उसमें भी आपको क्या करना पड़ेगा, उसमें भी चीज़ों को समझना पड़ेगा, ठीक है। चलिए बच्चों, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से शेयर करें। और आज से यानी कि आज क्या है, छब्बीस जनवरी है और छब्बीस जनवरी से ही आपकी क्लास शुरू मान लीजिए, क्योंकि आज हमने क्या कर दिया, पहले क्लास का एक तरह से सिलेबस जान लिया है। हम कल क्या करेंगे, सारी की सारी बुक्स जान लेंगे और ये है उससे अगले दिन हम तैयारी करना शुरू कर देंगे, क्योंकि तैयारी अगर अच्छी करोगे तभी आप उसको पा पाओ। ठीक है बच्चों, चलिए thank you.